नमस्कार, आप देख रहे हैं next9life और मैं हूं आपके साथ अंकिता मिश्रा। akansha dubey मामले में लगातार पुलिस छानबीन कर रही है और ये पता करने की कोशिश कर रही है कि आखिर उस रात पार्टी में क्या हुआ था। इसी बीच आपको बता दें कि akansha dubey मालिकुंज विहार के एक क्लब में गई थी, जहां उनकी पार्टी थी। हालांकि पार्टी किसने आयोजित की थी इस बारे में कोई भी पुष्टि नहीं हो पाई है, लेकिन उस रात की कहानी धीरे-धीरे साफ हो रही है जब akansha dubey पार्टी से घर लौटती हैं और उसके बाद वो इंस्टाग्राम पर लाइव आती हैं और लाइव आने के कुछ ही देर बाद उनका निधन हो जाता है। आपको बता दें कि akansha dubey जब होटल रूम से पार्टी के लिए निकल रही थी तो वो ओला में गई थी। उनके साथ दो और लोग थे जिसमें अरुण पांडे और श्रद्धा का नाम सामने आ रहा है। ये दंपत्ति हैं जो akansha dubey के साथ उस पार्टी में गए थे। दो, दोनों ही आकांक्षा को लेकर के पार्टी से वापस लौट रहे थे। इसी बीच श्रद्धा अपने घर के लिए वापस निकल जाती हैं और अरुण पांडे श्रद्धा को छोड़ करके akansha dubey के साथ आगे बढ़ जाता है उसे होटल में छोड़ने के लिए। लेकिन इसी बीच आखिर क्या होता है कि अरुण पांडे उसे होटल तक नहीं छोड़ पाता है। akansha dubey को संदीप सिंह नाम के एक शख्स ने होटल तक छोड़ा था, जिसे खुद अरुण पांडे ने कॉल करके बुलाया। अरुण पांडे ने जब संदीप सिंह को कॉल किया तो संदीप सिंह वहां आया और फिर akansha dubey अरुण पांडे के साथ नहीं बल्कि संदीप सिंह के साथ होटल के लिए निकल गई। इस बीच संदीप सिंह ही वो आखिरी शख्स था जिसने akansha dubey को आखिरी बार जिंदा देखा था। उसके बाद आकांक्षा का मृत शरीर पुलिस के हाथ लगा। अब पुलिस छानबीन कर रही है कि आखिर अरुण पांडे और संदीप सिंह के बीच में क्या बातचीत हुई, क्यों अरुण पांडे ने akansha dubey को संदीप सिंह को छोड़ने के लिए कहा, बीच में ऐसा क्या हुआ और आखिर ये तीनों जब पार्टी में गए थे तो किस किस से इन्होंने मुलाकात की। आपको ये भी बताते चले कि लगातार akansha dubey का परिवार जो है वो समर सिंह की तलाश की मांग कर रहा है और सीबीआई जांच की भी मांग की जा रही है। इस पूरे मामले में पुलिस मुंबई तक समर सिंह की तलाश कर रही है। हालांकि पहले खबर ये आई थी कि समर सिंह बिहार में ही किसी कोने में छुपा हुआ है, लेकिन पुलिस का अब मुंबई तक जाना ये सवाल खड़ा कर रहा है कि जब बिहार में समर सिंह था तो फिर मुंबई जाने की क्या ज़रूरत थी। इसलिए अनुमान ये लगाया जा सकता है कि बिहार में ही नहीं बल्कि समर सिंह देश के किसी भी कोने में हो सकता है या फिर विदे-, विदेशों में भी छुप सकता है। फिलहाल बिहार के साथ अन्य राज्यों की पुलिस समर सिंह को खोजने के लिए, उसकी तफ्तीश के लिए जुट गई है। देखना ये होगा कि आगे आने वाले दिनों में पुलिस और कौन से सबूत इकट्ठे कर पाती है और इस पार्टी से क्या कुछ निकल करके सामने आता है। फिलहाल आपको ये भी बताते चले कि पार्टी की सीसीटीवी फुटेज, होटल की सीसीटीवी फुटेज भी बरामद कर ली गई है और साथ ही होटल पर भी शिकंजा कसा जा रहा है। जब पुलिस ने जांच पड़ताल करनी शुरू की तो पुलिस ने ये पाया कि होटल के जो कागजात हैं वो पूरे नहीं हैं, जिसके बाद पुलिस ने एक दूसरी विंग तैयार की है जो होटल से जुड़े जितने भी कागजात हैं उसे बरामद करेगी और साथ ही होटल पर भी अब जल्द कार्रवाई की जाएगी। आज के इस रिपोर्ट में इतना ही। देखते रहें next9life।